हेलो दोस्तों, moment academy में आप सभी लोग स्वागत है। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में आपने एडिशन और एडिटिव inverse को सॉल्व किया था और इसमें हम लोग क्या कहते हैं, फाइंड द प्रोडक्ट्स को सॉल्व करेंगे। तो पॉइंट नंबर वन है थ्री अपॉन में five into minus seven upon में एट है। तो इसको क्या कहते हैं ना, फाइंड द प्रोडक्ट क्या कहते हैं, multiply करते, multiply करके इसको क्या कहते हैं, सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन है यहाँ पर थ्री अपॉन में five into minus seven upon में एट। तो इसमें देख रहे हैं क्या आप, इसमें देखिए ऊपर ऊपर क्या कहते हैं ना, कटेगा नहीं, ठीक है, तो वो नीचे नीचे भी कटता है या फिर क्रॉस कटेगा, ठीक है। लेकिन इसमें क्या कहते हैं, थ्री के टेबल में देखिए एट नहीं आता है और ना ही फाइव के टेबल में सेवन आता है, तो इसमें क्या कहते हैं ना, किसी के टेबल से नहीं, नहीं कटेगा, ठीक है। तो इसमें डायरेक्ट में क्या कहते हैं, multiply करते हैं। तो थ्री का multiply माइनस सेवन में करेंगे तो इसमें क्या आंसर आएगा माइनस ट्वेंटी वन अपॉन में, इसका एट का multiply फाइव का multiply एट में करेंगे तो इसमें आएगा फोर्टी। तो ये आपका पहला का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार कहते हैं माइनस पॉइंट नंबर टू लेते हैं तो माइनस, माइनस नाइन अपॉन में two into five, five upon में फोर है। तो पॉइंट नंबर टू यहाँ पर है माइनस नाइन अपॉन में टू इंटू फाइव अपॉन में फोर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कहते हैं, इसी, इसमें क्रॉस क्रॉस कटता है, ठीक है, क्रॉस क्रॉस कटेगा या फिर ऊपर नीचे कटेगा, ठीक है, लेकिन आमने सामने नहीं कटेगा। जैसे कि यहाँ माइनस, माइनस नाइन है और फाइव, ठीक है, और यहाँ पर लिखा है टू है, यहाँ पर फोर है, तो ये नहीं कटेगा, क्रॉस क्रॉस कटेगा या फिर क्या कहते हैं आम ऊपर नीचे कटेगा। तो इसमें डायरेक्ट, इसमें भी क्या है, डायरेक्ट multiply करते हैं, minus nine into five is equal to कितना होगा, minus forty five and upon में एट के power eight four into four two into four is equal to क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। ये आपका सेकेंड का आंसर हो जाएगा। तो पॉइंट नंबर थर्ड है माइनस सिक्स अपॉन में eleven into minus five upon में थ्री, ठीक है। तो यहाँ पॉइंट नंबर थर्ड है माइनस सिक्स अपॉन में eleven into minus five upon में थ्री। तो ये आपका पहले माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर सिक्स है, यहाँ पर थ्री है, तो ये थ्री के टेबल से कट जाएगा। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो टू का multiply फाइव में करेंगे तो कितना आएगा, टेन आएगा। एंड इलेवन का multiply वन में करेंगे तो इलेवन आ जाएगा। ये आपका थर्ड का आंसर हो जाएगा। पॉइंट नंबर फोर्थ है माइनस ट्वेल्व अपॉन में फाइव इंटू टेन अपॉन में माइनस थ्री। तो पॉइंट नंबर फोर्थ है माइनस ट्वेल्व अपॉन में फाइव इंटू टेन अपॉन में थ्री। तो देख रहे हैं माइनस टेन अपॉन में माइनस टेन अपॉन माइनस थ्री है, तो आप देख रहे हैं माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। ये फाइव, फाइव वन जा फाइव, ये फाइव टू जा टेन, ठीक है, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये फोर का multiply टू में करेंगे तो एट आएगा, ये वन का multiply वन में करेंगे तो वन लिखेंगे नहीं, तो ये आपका फोर्थ का आंसर हो जाएगा। तो पॉइंट नंबर फाइव है माइनस सेवन अपॉन में सिक्स इंटू ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो पॉइंट नंबर फोर फिफ्थ है माइनस सेवन अपॉन में सिक्स इंटू ट्वेंटी फोर। तो देख रहे हैं आप यहाँ पर इसको क्या कहते हैं, नीचे जो है सिक्स से कट जाएगा, तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। तो माइनस सेवन का multiply फोर में करेंगे तो माइनस ट्वेंटी एट, यह आपका फिफ्थ का आंसर हो जाएगा। तो है verify each of the following numbers followings, तो ये वेरीफाई इसको करना है। तो यहाँ लिखा है पॉइंट नंबर वन है थ्री अपॉन में seven into minus five upon में nine is equal to minus five upon में नाइन इंटू थ्री अपॉन में सेवन, ठीक है। तो point number point number second है माइनस एट अपॉन में सेवन इंटू थर्टीन अपॉन में nine is equal to thirteen upon में nine into minus eight upon में सेवन, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन लेते हैं यहाँ पर, तो यहाँ सोल्यूशन लिख देते हैं, वेरीफाई करना है। तो हम पहले क्या कहते हैं एल एल एच एस लेते हैं, ठीक है। ये एल एच एस है, ये right hand right hand side है, ठीक है। तो right hand left hand side and right hand side क्या कहते हैं, एल लेते हैं, राइट लेफ्ट हैंड साइड। तो देख रहे हैं आप, तो ये थ्री अपॉन में seven into minus five upon में नाइन है, तो इसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं क्या पर थ्री और यहाँ पर नाइन कट रहा है, तो थ्री वन जा थ्री और ये थ्री थ्री जा नाइन। तो अब वन का multiply माइनस फाइव में करेंगे तो माइनस फाइव अपॉन फाइव आएगा, एंड सेवन का multiply थ्री में करेंगे तो माइनस थ्री तो कितना आएगा, ट्वेंटी वन आएगा। सेवन का multiply थ्री में ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो ये आपका कहते हैं एल एच एस हो गया। यहाँ पे इसके कहते हैं आर एच एस निकालेंगे, आर एच एस निकालेंगे तो माइनस फाइव अपॉन में नाइन इंटू थ्री अपॉन में सेवन इज इक्वल टू, देखिए आप ये कट रहा है थ्री के टेबल से, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। तो माइनस फाइव का multiply वन में करेंगे तो माइनस फाइव फाइव आएगा, एंड थ्री का multiply सेवन में करेंगे तो ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं ये दोनों क्या कहते हैं आर एल एच एस और आर एच एस क्या है, दोनों इक्वल आया है, तो क्या है, ये क्या हो जाएगा, प्रूफ हो जाएगा आपका, ठीक है। तो पॉइंट नंबर थर्ड सेकेंड लेते हैं, माइनस एट अपॉन में सेवन इंटू थर्टीन अपॉन में nine is equal to thirteen upon में nine into minus eight upon में सेवन, ठीक है। तो पॉइंट नंबर सेकेंड का लेते हैं, ये फ़र्स्ट का था। तो यहाँ लिखा है माइनस एट अपान में सेवन, माइनस एट अपान में सेवन इंटू थर्टीन अपान में नाइन। तो इसको भी क्या कहते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे इसके, इस टेबल से किसी की ना कटेगा, तो इसमें डायरेक्ट multiply कर देंगे। तो माइनस एट इंटू थर्टीन, इसका multiply थ्री में करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का फोर हो जाएगा और टू कैरी हो जाएगा। तो एट का multiply वन में करेंगे तो एट वन जा एट, एट और वन, एट और टू कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। ये माइनस है तो माइनस यहाँ आप लगा, क्या कहते हैं, लगा देते हैं, ठीक है। ये क्या सेवन का multiply नाइन में करेंगे तो सिक्सटी थ्री हो जाएगा। ये आपका एल एच एस निकलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आर एच एस है तो थर्टीन अपान में nine into minus eight upon में सेवन है, तो लिखते हैं यहाँ पर थर्टीन अपान में nine into minus eight upon में सेवन है, ये क्या कहते हैं, आर एच एस है, ठीक है। आर एच एस सॉल्व करते हैं तो ये देख रहे हैं यहाँ पर thirteen, thirteen into minus eight is equal to कितना आएगा, माइनस वन हंड्रेड फोर आएगा। एंड नाइन का multiply सेवन में करेंगे, ये सेवन है तो नाइन का multiply सेवन में करेंगे तो सिक्सटी थ्री आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एल एल एच एस और आर एच एस क्या होता है, दोनों इक्वल है, तो ये क्या आपका प्रूफ हो जाएगा आपका। देखिए प्रॉपर्टी नंबर वन है एग्जिस्टेंस ऑफ multiplicative inverse, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं आपका प्रॉपर्टी नंबर वन है। इसमें लिखा है every non zero natural number a upon में b has its multiplicative inverse of b by a. तो ऐसे नॉन जीरो नेचुरल नंबर्स जो ए अपॉन में बी हो, ठीक है, उसका multiplicative inverse क्या होगा, बी बाई ए हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिखा है थस ए अपॉन में बी इंटू बी अपॉन में ए, ठीक है। तो इसमें multiplicative inverse मतलब क्या होता है, इसमें क्या कहते हैं ना, ऐसा मल्टीप्लिकाई इसमें multiply multiply करें b by a by b के रूप में, में जो कि उसका वैल्यू क्या आ जाए, वन आ जाएगा, ठीक है। तो वही इसके में इसमें भी क्या कहते हैं multiplicative inverse में कहते हैं इसमें फॉलो होता है। तो इसमें इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, बी अपॉन में ए इंटू ए अपॉन में b is equal to one, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन लिखा है find, find the multiplicative inverse of that is in reciprocal, इसको reciprocal भी कर सकते हैं ऑफ। इसमें पॉइंट नंबर वन लिखा है थर्टीन अपान में twenty five, point number two है माइनस सेवेंटीन अपान में ट्वेल्व, पॉइंट नंबर थर्ड है माइनस सेवन अपान में twenty four, and point number fourth है eighteen, and point number five है सिक्सटीन है, माइनस सिक्सटीन, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, सॉल्व करते हैं जस्ट लाइक इसी प्रकार के multiplicative inverse की तरह, ठीक है। तो यहाँ पॉइंट नंबर वन का सोल्यूशन लिखेंगे यहाँ पर।
देखो क्वेश्चन लगा के तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। तो देखते हैं, तो पॉइंट नंबर वन का लेते हैं ना, तो थर्टीन अपान में ट्वेंटी फाइव, तो थर्टीन अपान में ट्वेंटी फाइव का inverse क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इसका लिखते हैं, हम्म, तो ट्वेंटी फाइव अपान में thirteen is the recip multiplicative inverse of
चटनी रोटी चावल तो और बढ़िया लगता है। तब क्या टमाटर
multiplicative inverse of thirteen upon में ट्वेंटी फाइव, ठीक है, थर्टीन अपान में ट्वेंटी फाइव। देखिए इसमें लिखा है थर्टीन अपान में ट्वेंटी फाइव का multiplicative inverse क्या हो जाएगा, twenty five, twenty five upon में थर्टीन हो जाएगा। That's means यहाँ सॉल्व करते हैं, इसका थर्टीन अपान में ट्वेंटी फाइव है तो थर्टीन अपान में ट्वेंटी फाइव है यहाँ पर, इसका inverse क्या हो जाएगा, multiplicative inverse क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपान में थर्टीन हो जाएगा। इसका multiplication करते हैं ट्वेंटी फाइव अपान में थर्टीन, इसका काटेंगे तो फाइव, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, इसका कट जाएगा, ये thirteen upon thirty one, thirty one जा थर्टी वन, ठीक है। इसका inverse क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो यही आपका आंसर, मतलब इसी का मतलब ऐसा multiply करें इसका inverse क्या आ जाए, वन आ जाए। तो थर्टीन का थर्टीन बाई ट्वेंटी फाइव का multiplicative inverse निकालें, जो इसका ट्वेंटी फाइव अपान में थर्टीन आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, सोल्यूशन का आंसर, सोल्यूशन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट नंबर सेकेंड लेते हैं, यहाँ पर इसी प्रकार करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। पॉइंट नंबर सेकेंड लेते हैं, माइनस सेवेंटीन अपान में ट्वेल्व, ठीक है। तो minus twenty, minus seventeen upon में ट्वेल्व का इसका reciprocal क्या होगा, multiplicative inverse. तो twelve upon minus twelve upon में seventeen is the multiplicative, multiplicative inverse of, inverse of minus seven minus seventeen upon में ट्वेल्व, ठीक है। तो माइनस सेवेंटीन अपान में ट्वेल्व, ठीक है। तो पॉइंट नंबर थर्ड लेते हैं, minus seventy, minus seven upon में ट्वेंटी फोर है, तो पॉइंट नंबर थर्ड लेते हैं यहाँ पर, माइनस सेवन अपान में ट्वेंटी फोर है, इसका multiplicative inverse क्या आ जाएगा, यहाँ सोल्यूशन है, तो माइनस ट्वेंटी फोर अपान में seven is the multi Multiplicative inverse of minus seven, minus seven upon में ट्वेंटी फोर, ठीक है, माइनस सेवन अपान में ट्वेंटी फोर, ये आपका इसका थर्ड का, थर्ड का आंसर ये आ जाएगा, ठीक है, ये। और सेकेंड का आंसर, सेकेंड का आंसर ये होगा ना, multiplicative inverse, इसका multiply करने में क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। तो सिमिलरली इसी पे क्या कहते हैं, पॉइंट नंबर फोर्थ लेते हैं, तो पॉइंट नंबर फोर्थ है, ठीक है, तो point number minus point number fourth है एटीन, और पॉइंट नंबर फाइव है सिक्सटीन है, ठीक है। पॉइंट नंबर फोर लेते हैं एटीन का, ठीक है। तो देखिए पॉइंट नंबर फोर, तो इसका multiplicative inverse क्या हो जाएगा, आ, वन अपान में eighteen is the multiplicative inverse of eighteen, इसका एटीन का multiplicative inverse क्या हो जाएगा, वन अपान में एटीन, ठीक है। तो पॉइंट नंबर फिफ्थ है माइनस सेवनटीन, सिक्सटीन है, ठीक है। तो पॉइंट नंबर फिफ्थ है यहाँ पर माइनस सिक्सटीन, इसका multiplicative inverse क्या हो जाएगा, वन अपान में sixteen is the multiplicative inverse of minus sixteen, minus sixteen, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये point number one, point number two, point number three और ये पॉइंट नंबर फोर्थ और पॉइंट नंबर फाइव का भी क्या हो जाएगा, ये फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, find the values of point number one, five upon में एट के पावर होल की power minus, minus one, but that's means inverse है, ठीक है। तो पॉइंट नंबर सेकेंड है माइनस फोर अपान में नाइन के होल की power minus one, point number third है माइनस सेवन के पावर होल की पावर माइनस वन है, एंड पॉइंट नंबर फोर्थ है तो वन अपान में माइनस थ्री अपान में के, के होल की पावर माइनस वन है, ठीक है। तो इसका एक फार्मूला है यहाँ पर, तो ए के inverse is equal to that's, that's means minus one, ठीक है, is equal to one upon में वन होता है, ठीक है, वन अपान में ए होता है ना। तो इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है, सोल्यूशन यहाँ लिख दें।
तो इसका क्वेश्चन यहाँ दिया गया है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका inverse निकालेंगे तो ए अपान में मतलब मतलब ए वन अपान में ए हो जाएगा, ठीक है। तो that's mean इसको ए अपान में, इसको भी ऐसे लिख सकते हैं ना, ए अपान में बी का whole inverse is equal to B upon में ए। तो इसको ऐसे भी ये क्या कहते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं ना। तो इसको क्या कहते हैं, इस, इस फॉर्म में है, ये ए है ये बी है, ठीक है। इसको इस फॉर्म में ये है ये बी है, इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो क्या लिखते हैं इसमें, तो पॉइंट नंबर सेकेंड है, फर्स्ट है, तो फाइव अपॉन में एट के whole inverse is equal to, तो एट तो ऊपर चला जाएगा और फाइव नीचे आ जाएगा, ठीक है, inverse करेंगे हटाएँगे तो, ठीक है। तो एट अपॉन में फाइव, ये आपका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। तो पॉइंट नंबर सेकेंड लेते हैं, यहाँ पर लिखा है यहाँ पर point number second minus four upon में नाइन का होल inverse, ठीक है। इसका भी क्या होता है, inverse क्या हो जाएगा, माइनस नाइन अपॉन में फोर, ठीक है। ये आपका सेकेंड का भी आंसर, ठीक है। तो पॉइंट नंबर थर्ड है, पॉइंट नंबर थर्ड लेते हैं यहाँ पर, माइनस सेवेंटीन, माइनस सेवन का होल inverse, ठीक है। इसका माइनस सेवन का होल inverse क्या आ जाएगा, माइनस वन अपान में सेवन, ये माइनस वन अपान में सेवन, इसका ये थर्ड का आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट नंबर फोर्थ है वन अपान में माइनस थ्री के के होल inverse, ठीक है। तो पॉइंट नंबर फोर्थ है माइनस वन अपान में थ्री के whole inverse is equal to, इसका आंसर क्या आ जाएगा, that's mean इसको इस फॉर्म में है, देखो इस फॉर्म में माइनस, देखो माइनस सेवन के पावर होल inverse है, तो इसको मैंने माइनस सेवन अपान में माइनस वन अपान में सेवन लिख दिया, तो इसको क्या क्या हो जाएगा, इसका जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा ना, ठीक है। तो वन तो नीचे चला जाएगा और उस थ्री ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो वन तो नहीं लिखेंगे ना, तो माइनस थ्री माइनस थ्री, ये फोर्थ का भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है सिंप्लीफाई, ये divide है, ठीक है। तो divide करना है, पॉइंट नंबर वन लिखते हैं और फोर अपॉन में फाइव है एंड divide ट्वेल्व अपॉन में minus five, and point number two है minus eight upon minus eight divide by minus seven upon में सिक्सटीन। पॉइंट नंबर थर्ड है माइनस ट्वेल्व अपॉन में seven divide minus eighteen. Point number fourth है minus ten minus one upon में ten divide by minus eight upon में फाइव, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं, divide divide है, तो divide को हम लोग सॉल्व करते हैं, तो देखते हैं यहाँ पर, ठीक है। सलूशन तो पॉइंट नंबर फर्स्ट है फोर अपान में फाइव divide ट्वेल्व अपान में माइनस फाइव। तो इसमें क्या कहते हैं ना, जब reciprocal करेंगे ना, right left hand side right hand side वाले को क्या कहते हैं reciprocal करेंगे ना, तो reciprocal करेंगे तो क्या कहते हैं इसमें इंटू का इंटू का साइन लग जाता है, मतलब multiply के साइन लगा लाना लगाने के बाद इस क्या कहते हैं reciprocal हो जाता है, ठीक है। तो सोल्यूशन में लिखते हैं यहाँ पर सोल्यूशन है, तो इसका क्या कहते हैं सोल्यूशन निकालेंगे तो फोर अपान में फाइव राइट हैंड साइड वाला क्या कहते हैं reciprocal होगा, inverse होगा, ठीक है, ऊपर का नीचे नीचे का ऊपर हो, ठीक है। तो इंटू लगाने के बाद तो इंटू तो माइनस फाइव अपान में ट्वेल्व, ठीक है। देखो जब divide होता है ना तो राइट हैंड साइड वाले क्या कहते हैं ऊपर का नीचे नीचे का ऊपर हो कर लेते हैं, ठीक है, multiply लगाने के बाद, ठीक है। तो multiply लगाना लगाया मैंने माइनस फाइव अपान में ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व अपान में माइनस फाइव का माइनस फाइव अपान में ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। अब जो काटे काट देना है इसमें, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव माइनस वन, ठीक है, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है। तो माइनस वन अपान में वन का multiply माइनस वन में करेंगे तो माइनस वन आएगा, एंड वन का multiply थ्री में करेंगे तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। ये आपका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट नंबर सेकेंड लेते हैं, minus eight minus eight divide by minus seven upon में सिक्सटीन है, तो पॉइंट नंबर सेकेंड है, तो minus eight divide minus seven upon में सिक्सटीन है, ठीक है। इसका reciprocal करेंगे, यहाँ पर inverse निकालेंगे तो ऊपर का नीचे नीचे का ऊपर हो जाता है राइट हैंड साइड का, ठीक है। तो minus eight into sixteen upon में यहाँ माइनस लिखते हैं, माइनस सिक्सटीन अपान में सेवन, ठीक है। तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, जो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, और जो कि इसमें देखो कट कट नहीं रहा है, तो कट नहीं रहा तो इसमें डायरेक्ट multiply कर दें, तो एट का multiply सिक्स में करेंगे तो कितना आएगा, तो फोर्टी एट आ जाएगा, फोर्टी एट का फोर हो एट आ जाएगा और फोर कैरी हो जाएगा, ठीक है। फिर एट का multiply वन में करेंगे तो फोर एट ही आएगा, एट और फोर कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व अपान में सेवन। अब इसका कहते हैं divide कर लेने हैं, क्या कि जो न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर क्या कहते हैं ग्रेटर है और डिनोमिनेटर क्या है लेस है, ठीक है। तो इस प्रकार कहते हैं divide कर लेते हैं, तो यहाँ divide करते हैं ट्वेल्व एट, ट्वेल्व का divide करते हैं तो सेवन वन जा सेवन, ठीक है, कितना आएगा, तो ट्वेल्व में से माइनस सेवन घटाएंगे तो फाइव ही आएगा। इसका क्या कहते हैं यहाँ पर एट लिखते हैं, ये कितने बार में आएगा, तो सेवन को सेवन सिक्स जा नहीं सेवन सेवन एट जा कितना हो जाएगा फिफ्टी फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो एट में से सिक्स गया टू एंड फाइव में से फाइव गया जीरो, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा होल में, तो एटीन होल टू अपान में सेवन, ठीक है। तो एटीन होल टू अपान में सेवन, ये आपका सेकेंड का आंसर हो जाएगा। थर्ड है माइनस ट्वेल्व अपान में सेवन divide माइनस एटीन, ठीक है। तो यहाँ पॉइंट नंबर थर्ड लेते हैं, माइनस ट्वेल्व अपान में सेवन divide माइनस एटीन। तो इसको क्या कहते हैं, इसका भी राइट हैंड साइड को reciprocal करेंगे तो माइनस ट्वेल्व अपान में सेवन इंटू माइनस यहाँ पर क्या कहते हैं वन लेते हैं, सपोज कर लेते हैं, तो वन अपान में माइनस वन अपान में एटीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखेंगे जो क्रॉस क्रॉस कटता है या फिर ऊपर नीचे कटता है, जो कि सामने सामने नहीं कटेगा, ठीक है, तो क्रॉस क्रॉस कट जाएगा। तो क्रॉस क्रॉस देख रहे हैं कट रहा है, तो सिक्स से काटते हैं, सिक्स टू जा ट्वेल्व एंड सिक्स थ्री जा एटीन, ये माइनस ये माइनस कैंसिल हो जाएगा। अब देख रहे हैं कि अब नहीं कट रहा है, तो टू का multiply वन में करेंगे तो माइनस टू, टू, टू ही आएगा, टू आएगा, और सेवन का multiply थ्री में करेंगे तो ट्वेंटी वन आ जाएगा। और आप देख रहे हैं यहाँ पर टू क्या है, लेस है ट्वेंटी वन से, ठीक है, डिनोमिनेटर क्या है, ग्रेटर है, और न्यूमरेटर क्या है, लेस है, तो इसका divide नहीं हो पाएगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहीं पर आंसर हो जाएगा थर्ड का। यहाँ पॉइंट, पॉइंट नंबर फोर्थ है, माइनस वन अपान में ten and divide minus eight upon में फाइव, ठीक है। तो इसका यहाँ लेते हैं, पॉइंट नंबर फोर्थ है, माइनस वन अपान में टेन divide और क्या लिखते हैं यहाँ पर माइनस एट अपान में फाइव, ठीक है। इसका सोल्यूशन यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है। तो इसका माइनस वन अपान में टेन है, इसका माइनस वन अपान में टेन लिख देते हैं, ठीक है। इंटू लगाएंगे तो इसका reciprocal हो जाएगा, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव अपान में माइनस फाइव अपान में एट हो जाएगा, ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। और आप देख रहे हैं यहाँ पर फाइव वन जा फाइव हो रहा है, ये कट रहा है दो, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ये अब नहीं कट रहेगा क्यों, ये सब नहीं कटेगा क्योंकि ऊपर नीचे दोनों नीचे हैं, ठीक है। ऊपर रहता तो कट जाता ना, तो वन का multiply वन में करेंगे तो वन ही आएगा, ठीक है। और टू का multiply एट में करेंगे कितना आएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। ये आपका फोर्थ का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।